केंदरी मंत्री मंदल ने फूड प्रोसेसिंग सेक्टर ली उतुपादन नाल संबंदत प्रोच सहन स्कीम दायलान कीता है कैबनेट दे फैसले संबंदी प्रेस कांफरेंस नू संबोधन कार दियां केंदरी फूड प्रोसेसिंग मंत्री पियुश गोयल ने दस्तिया आए कि इस स्कीम तहत 10,090 करोड़ रुपैदी सबसिडी परदान कीती जावेगी और दस्तिया कि सिरकार फूड प्रोसेसिंग सेनत नुग देरे मजबूत करन ली वचन बाद है गोयल ने दस्तिया किस स्कीम राही टाई लाख तो वद लोकानू सिद्य तौरते लाप मिलेगा खेती बिलान दा जिकर कर देया पियुश गोयल ने किहा कि इन राही किसाना दी आमदन नूँ बुदा ओन दे बदल त्यार कीते गए ने किसाना नूँ अपनी फसल केते भी वेच न नमा बदले ना बिला मिच्टिता किया आए पर किसान होन समझ गये ने के एक आनून ओनादी पलाईलाई बनाए गये ने किसानना ले हर बदल वेच चोही ओनादी लाप छुपेग होई ने गोयल ने क्या कि ओन वाड़े समय बेच वी किसाना दियाम दन्नू दुगणा करनली टांकतरी के लब बेजा रहे ने केंद्रे मंत्री मंदल ने जो प्रोड़क्शन लिंक्ट इंसेंटिव स्कीम फोर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री पी एल आई फोर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में 10,900 क्रोड रुपए इंसेंटिव या सबसिडी के रूप में देने को मंजूरी प्रात की खिसानों के लिए विशेश करके आगे आने वाले वर्षों में नए आमदनी बढ़ाने के तरीके ढूंडे उसके लिए ये निर्ने लेके एक फिटिंग ट्रिब्यूट तु आवर फार्मर्स फिटिंग ट्रिब्यूट तु दी अंदातास जिनोंने कोविड वर्ष होने के बावजूद इस देश में जो उपज है खिशी शेतर की उस उपज को बढ़ाया है फूड प्रसासिंग मंत्री ने क्या के एपी एमसी बजार अनुवी सुदारंदे यतन कीते जा रहे नियुना क्या के वाकफाक तरीके ना ही रोजगार अते बजार नूँ वदाउन दी कोशिश कीती जा रहे है गोलन दसा के PLI स्कीम लई ब्रांडिंग अति मार्केटिंग लई वी यतन कीते जा रहेने